हेलो हाई यूरन स्टॉक वन में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं indian ऑयल कॉर्पोरेशन शेयर्स के बारे में। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, जिनके लिए भी ये चैनल नया है या फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इनफैक्ट बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए फॉर माय लेटेस्ट अपडेट। तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बात करते हैं indian ऑयल कॉर्पोरेशन के बारे में। एंड यहाँ पे सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ क्या आ रही है, यहाँ पे इसकी क्वार्टर फोर के रिजल्ट आ गया। एंड क्वार्टर फोर के रिजल्ट आते ही यहाँ पे देख सकते हैं फोर पॉइंट फोर वन परसेंट का एक मेजर डाउनफॉल होते हुए दिखा। बट बेस्ट चीज़ क्या है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ नेगेटिव आते हुए दिखी है, बट बेस्ट चीज़ हमें DIVIDEND देते हुए दिखा। एंड DIVIDEND में जिस तरीके से कभी कमी नहीं की है उस तरीके से इस बार भी हमें कोई कमी देखने को नहीं मिली है। अगर हम लोग कॉर्पोरेट एक्शंस के साइड जाए तो जस्ट वेट, मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि कॉर्पोरेट एक्शंस के साइड आप देख सकते हो कि हमेशा कभी interim dividend, final dividend, bonus सब चीज़ देखने को मिलती है। मतलब कंपनी अपने अपने लेवल्स को तो कभी भूलती नहीं है, एक, एक एक्सट्रीम लेवल पे मेंटेन करते हुए दिखी है। तो यहाँ पे अब बात कर लेते हैं क्वार्टर RESULT के साइड, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्वार्टर RESULT से पहले मैं DIVIDEND के साइड दिखा देता हूँ। यहाँ पे जिसकी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है सेवन रुपीज का DIVIDEND देते हुए दिख रही है कंपनी, ठीक है। सेवन रुपीज का dividend, equity share face value of rupees ten. तो यहाँ पे सेवन रुपीज का DIVIDEND देते हुए दिख रही है। डेट सब अनाउंस हो जाएगी तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, इसलिए बोल रहा हूँ ये सारी अपडेट रेगुलर जानने के लिए जल्दी जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो एंड जितना ज़्यादा हो इस वीडियो को शेयर करो अपने फ्रेंड सबके साथ। तो यहाँ पे अगर हम लोग फोकस करें तो ये क्वार्टर की RESULT के साइड चले जाते हैं। जस्ट वेट, अप्रॉक्स 26, अ, पेज का डॉक्यूमेंट है ये, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे फोकस कर लेते हैं मेन इंपॉर्टेंट चीज पे। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, तो ऑफ कोर्स मैं आप लोग को पहले न्यूज़ेस के साथ दिखा देता हूँ कि यहाँ पे जो मेजर डाउनफॉल की रीजन क्या है। देखो क्वार्टर फोर के RESULT सब चीज ठीक है, प्लेस शेयर 52% यहाँ पे रुपीज 488 सब चीज बताई गई है। बट यहाँ पे नेट प्रॉफिट जो ड्रॉप हुई है उस चीज को समझते हैं क्यों ड्रॉप होते हुए दिखी है। बहुत कोई के दिमाग में, मतलब बहुत कोई क्वेश्चन कर रहे थे सर अभी के टाइम में जो रिन्यूएबल एनर्जी है, ग्रीन एनर्जी है, ये सब के चलते तो मतलब डाउन होते हुए दिख रही है कि नहीं दिख रही है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को समझा देता हूँ वो सारी रीजन नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे जस्ट मैं फोकस करूं तो आप देख सकते हो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस के साइड हम लोग ध्यान दें तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सबसे पहले ये सारी फिगर्स करोड़ में है, ये 31/3/2024 एंड ये 31/12/2003 का मेंटेन किया हुआ है। एंड यहाँ पे आप फोकस कर सकते हो ईयरली वाइज कंपैरिजन की गई है। तो यहाँ पे सबसे पहले रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस के साइड डिफरेंस देखें तो देख सकते हो कि यहाँ पे two thousand, uh, sorry, two lakh nineteen thousand eight hundred seventy five and यहाँ पे two hundred, two thou-, two lakh thirty, twenty three thousand ट्वेल्व का मेंटेन करते हुए दिखा है। तो यहाँ पे एक चीज तो मतलब रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस के साइड तो गिरावट नहीं होते हुए दिखी है, ठीक, ये सबसे बेस्ट चीज है। एंड इवन अगर बात करें तो यहाँ पे मतलब रेगुलर बाकी सारे क्वार्टर के एकदम तीन क्वार्टर के साथ देखें तो अभी का जो लास्ट क्वार्टर क्वार्टर फोर की जो आई है उसके अकॉर्डिंग मतलब सबसे कम मेंटेन करते हुए दिखा है। एंड इवन अगर बात कर ले ईयरली वाइज में भी गिरावट है, तो हर एक क्वार्टर में गिरावट होगी तो ऑफकोर्स ईयरली वाइज में भी गिरावट होते हुए दिखेगी, तो हाँ वो होते हुए दिख रही है। अब अदर इनकम के साइड बात करें तो अदर इनकम में इंक्रीज है, जो अच्छी बात है, ठीक है, चलो अच्छी बात है, बट मेन ऑपरेशन से इनका इंक्रीज नहीं होते हुए दिखा है। एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा मैटर करती है एंड ये सब ऑयल के इंडस्ट्री में एक्सपेंसेस की कोई कमी नहीं होती है, एक्सपेंसेस बहुत नेक्स्ट लेवल पे रहती है। एंड रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन तो बहुत अच्छी है, बट एक्सपेंसेस इतना ज़्यादा बढ़ गया कि यहाँ पे ईजिली हम लोग प्रॉफिट बिफोर टैक्स के साइड देखें तो इतना बड़ा डिक्लाइन देखने को मिला है हमें, इसलिए सब बोल रहे थे फोर्टी परसेंट गिरते हुए दिख गया। तो ईजिली अगर जब भी प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ही पीबीटी में ही इतना बड़ा डाउनफॉल रहेगा तो आप खुद आइडिया लगा लो नेट प्रॉफिट में कितना ज़्यादा डाउनफॉल रह सकता है। यहाँ पे अगर एक्सपेंसेस के साइड बात करें तो बहुत सारी एक्सपेंसेस है, employ benefit expense, financial cost, depreciation, amortisation, net मतलब नेट लॉस, ये सब बहुत सारी चीज़ें हैं, excise duty and cost of material consumed, ये सर ये सारी अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं एक्सपेंसेस का लेवल टू लाख फिफ्टीन पे मेंटेन है एंड टू यहाँ पे टू लाख थर्टीन पे मेंटेन है। तो यहाँ पे बड़ा बहुत बड़ा डिफरेंस बनते हुए दिखा, तो जिसके चलते आप देख सकते हैं ईयरली में बट हमें उतना बड़ा डिफरेंस नहीं, ईयरली में हमेशा मतलब हम लोग देख सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का ही मेजर डिफरेंस है। तो क्वार्टरली में तो ऑफकोर्स गिरावट है, तो जिसके चलते आराम से जो नेट पीबीटी बनता है, net net profit before tax, तो six thousand three hundred thirty two का मेंटेन है एंड यहाँ पे ten thousand seven hundred sixty eight का मेंटेन है, twelve thousand two hundred fourteen and यहाँ पे आप देख सकते हो डिफरेंसेस, डिफरेंसेस है nine thousand six hundred ninety eight and यहाँ पे एक बड़ा सा डिफरेंस फिफ्टी टू का डिफरेंस आते हुए दिखा है। तो छोटा मोटा डिफरेंस नहीं है, बहुत अच्छा खासा डिफरेंस आपको ईयरली वाइज में देखने को मिलेगा। बट तो आप देख सकते हो नेट प्रॉफिट सब में क्या मेजर डिफरेंस है, eight thousand sixty three and four four thousand eight hundred thirty seven. तो यहाँ पे एक मेजर डिफरेंस पहले ही बन चुकी है। देन इस एरिया में भी आप देख सकते हैं ईयरली वाइज में बहुत अच्छा ग्रोथ देखने को मिला है, ठीक। अब ये सब तो रही बात की बात, ठीक, बहुत सारी फिर उसके बाद net profit, net loss, net period सब आती है। तो यहाँ पे ईपीएस सबके साइड अगर फोकस करें तो सब चीज़ को ध्यान रखते हुए ईपीएस के साइड एक मेजर तेजी three point five one, three point five one, ठीक है, यहाँ पे 5.89 ये लास्ट क्वार्टर की है 5.89, तो यहाँ पे एक मेजर डाउनफॉल होते हुए दिखा है। But the scenario changes here guys, यहाँ पे आप देख सकते हो ईपीएस में 5.98, ठीक है, समझो पहले 5.98 है एंड यहाँ से आप मेजर डिफरेंस देखो 28.77, तो ईयरली वाइज में एक बहुत बड़ा कंपैरिजन होते हुए दिखा है एंड ये बहुत बड़ा गेम चेंजर बनने वाली है। ठीक, अब थोड़ा सा हम लोग आगे भी फोकस करेंगे एंड चीज़ों को और भी अच्छे से समझेंगे। ठीक है, देखो कंपनी अपनी ये बैलेंस शीट है कंपनी की, तो कंपनी की बैलेंस शीट के साइड हम लोग मूव करें और अच्छे से समझे तो आप देख सकते हैं non current asset, current asset सब चीज़ लिखा हुआ है। हम लोग रिजर्व सबके साइड ज़्यादा फोकस करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग रिजर्व ही देखते हैं, रिजर्व कितना कंपनी मेंटेन करते हुए दिखी है। ठीक है, ये सारी चीज़ हो गई। बोरोइंग्स, बोरोइंग्स सबके साइड आप देख सकते हो, बोरोइंग्स उल्टा कम होते हुए दिखी, that's a great thing and great indicate कर रही है बोरोइंग सबके साइड। एंड करंट बोरोइंग सब में भी देखें तो करंट बोरोइंग्स में भी देख सकते हैं इन, इसमें इंक्रीज है। ठीक है, इसमें इंक्रीज है, यहाँ पर रिजर्व तो नहीं दी हुई है बट हाँ उसके लिए हम लोग देख लेंगे आगे कि रिजर्व का क्या सीन है। मतलब मैं बाद में भी आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा जब मैं खुद से एक डिटेल एनालाइज करूंगा। अभी तो बस आप लोग के बताने के लिए मैं चीज़ें दिखा दे रहा हूँ। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे ट्रेड रिसीवेबल सब देखें तो ट्रेड रिसीवेबल अच्छी खासी मेंटेन है। यहाँ पे one two three four, okay, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे ट्रेड रिसीवेबल भी ऑफकोर्स अच्छी है, Investment सब में भी कोई कमी नहीं है। हाँ, बट यहाँ पे एक चीज़ मेजर डिफरेंस देखने को मिल रही है, पुराने टाइम से Investment में गिरावट है, तो ये Investment का थोड़ा सा नेगेटिव पार्ट पड़ते हुए दिखा है। देखो ये सारी चीज़ तो आपको समझ में आ गई, ईयरली में एक मेजर डिफरेंस है, क्वार्टरली में क्या हाल बना हुआ है, तो ये सारी चीज़ को लेके आपको पैनिक नहीं होना है। ठीक, सेवन रुपीज़ की आपको DIVIDEND भी देते हुए दिख रही है। देखो ऑफकोर्स शेयर डाउन आते हुए दिखी है, बट थोड़े दिन बाद सारे मामले मतलब आराम से हो जाएंगे। जब DIVIDEND की डेट आएगी तो तब फिर से भागना स्टार्ट हो जाएगा, सब फिर DIVIDEND ग्रैब करने पे लग जाएंगे एंड आपके पास अपॉर्चुनिटी बन रही है इस एरिया में उठाने का। ठीक है, हो सके तो 164 या 162 के एरिया में आए तो आप हो सके तो जितना ज़्यादा हो ग्रैब करने का ट्राई करो, क्योंकि ये एरिया इसकी बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अभी के लिए इतना ही गाइस, बट जल्दी जाओ चैनल सब्सक्राइब करो, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक करो फॉर माय लेटेस्ट अपडेट। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना एंड जितना ज़्यादा हो वीडियो को शेयर करो अपने फ्रेंड कोलीग सबके साथ कि सबको ये इन्फॉर्मेशन मिल पाए। Thank you, have a nice day.